हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं ज्योति StudyWithJK चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम लोग करने वाले हैं कक्षा पाँच हिंदी से अध्याय नंबर ग्यारह chawal ki rotiyan. तो चलिए इसको देख लेते हैं। बच्चों, आप सबने स्कूल में कभी ना कभी किसी नाटक में खुद हिस्सा लिया होगा या फिर अपने स्कूल में नाटक का मंचन होते हुए ज़रूर देखा होगा। यहाँ पर भी एक ऐसा ही नाटक दिया गया है जिसमें पात्र परिचय दिया गया है। नाटक में जो लोग हिस्सा लेते हैं उन्हें पात्र कहा जाता है। यहाँ पर उनका परिचय दिया है। इस नाटक में है कोको, नीनी, तिनसु, मिमी, उबातुन। कितने पात्र हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो यहाँ पर पाँच पात्र हैं जो नाटक में मुख्य रूप से भाग लेते हैं। जिनका रोल मुख्य होता है उन्हें मुख्य पात्र कहा जाता है और जिनका रोल जो है वो कम होता है उन्हें गौण पात्र कहा जाता है। यहाँ पर हम देखते हैं कोको के बारे में। कोको आठ साल का एक वर्मी लड़का, कुछ मोटा। नीनी नौ साल का वर्मी लड़का, कोको का दोस्त। तिनसु आठ साल का वर्मी लड़का, कोको का दोस्त। मिमी सात साल की वर्मी लड़की, कोको की दोस्त। उबातुन जनता की दुकान का प्रबंधक। इसका अभिनय कोई लंबे कद का लड़का नकली मूछें और चश्मा लगाकर कर सकता है। यहाँ पर जहाँ पर नाटक होना है ना, नाटक का मंचन होना है, उसका वर्णन किया गया है। बताया गया है एक सादा कमरा, दीवारों पर बांस की चटाइयाँ, एक दीवार के सहारे रखी अलमारी, अलमारी के ऊपर एक रेडियो, चाय की केतली, कुछ कप और खाली गुलाबी फूलदान रखा है। कमरे के बीच फर्श पर एक चटाई बिछी है जिसके ऊपर कम लंबाई वाली गोल मेज रखी है। दो दरवाजे, एक दरवाजा पीछे की ओर खुलता है और दूसरा एक किनारे की ओर। पंछियों के चहचहाने के साथ साथ पर्दा उठता है। दूर कहीं मुर्गा बांग देता है, कुत्ता भौंकता है, कहीं प्रार्थना की घंटियां बजती हैं। कोको आता है, जम्हाई लेकर अपने हाथ को सीधा करता है। जब कोई सोकर उठता है ना तो वो सीधा उठते ही अपने हाथ ऊपर करता है और ऊँ की आवाज़ करता है। उसको बोलते हैं जम्हाई लेना।
कोको कहता है, ये मन ही मन कहता है, कोको कहता है माता पिता धान लगाने खेतों में चले गए हैं। जब तक माँ खाना बनाने के लिए लौट कर नहीं आती, मुझे घर की देखभाल करनी है। हम्म हम्म हम्म। देखता हूँ माँ ने नाश्ते में मेरे लिए क्या बना कर रखा है। कोको अलमारी की तरफ जाता है और उसे खोल कर देखता है। एक तश्तरी निकाल कर देखता है कि चावल की चार रोटियां हैं। वह होठों पर जीभ फेरता है और मुस्कुराता है। बच्चों, आपको क्या करना है ना, जैसे ही ये नाटक आप सुन रहे हैं, आपको उसको अपने अंदर समझना है और वैसा ही करके देखना है। आपको बहुत अच्छा लगेगा। आपको ऐसा लगेगा कि जैसे ये नाटक आप खुद सामने कर रहे हैं या फिर देख रहे हैं। कोको कहता है, आहा, मज़ा आ गया, चावल की रोटियाँ, मेरी मनपसंद चीज़। वह पेट मलता हुआ रोटियों को मेज पर रखता है और बैठ जाता है। कोको कहता है, आज तो डट कर नाश्ता होगा। वह एक रोटी उठाकर मुंह में डालने लगता है। तभी कोई दरवाजे पर दस्तक देता है। वहाँ नीनी आती हैं। नीनी कहती हैं, कोको, ए कोको, दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ नीनी। कोको, गजब हो गया, यह तो भुक्खड़ नीनी है। उसकी नज़र में रोटियां पड़ी तो ज़रूर मांगेगा, मैं इन्हें छिपा देता हूँ। नीनी फिर से कहती है, दरवाज़ा खोलो कोको, तुम क्या कर रहे हो, इतनी देर लगा दी। कोको कहता है, मैं इन्हें कहाँ छिपाऊँ, कहाँ छिपाऊँ। रेडियो की तरफ देखकर, मैं तश्तरी को रेडियो के पीछे छिपा दूंगा। जोर से, अभी आता हूँ नीनी, जरा रुको। कोको, आओ नीनी, अंदर आ जाओ। नीनी अंदर आता है। नीनी फिर से कहता है, दरवाज़ा खोलने में इतनी देर क्यों लगाई? तो कोको कहता है, कुछ खास नहीं, मैंने अभी अभी नाश्ता किया है और मुंह धोने लगा था। बोलो, सुबह सुबह कैसे आना हुआ? तो नीनी कहती है, क्या यह मत कहना कि तुम भूल गए थे, परीक्षा के बारे में रेडियो पर खास सूचना आने वाली है। कोको, लेकिन तुम्हारे घर भी तो रेडियो है। नीनी, वह खराब है, इसलिए सोचा तुम्हारे रेडियो पर सुनूंगा। नीनी गोल मेज के पास बैठ जाता है। नीनी कहता है, रेडियो उठाकर यहीं ले आओ ताकि हम आराम से लेटे लेटे सुन सकें। तो कोको कहता है, नीनी हमारे रेडियो में भी कुछ खराबी है। तो नीनी कहता है, आओ कोशिश करके देखें, मैं उठाकर ले आता हूँ। तो नीनी अलमारी की तरफ जाने लगता है। तो कोको कहता है, नहीं नहीं नीनी, इसे मत छूना, छुप छुओगे तो करंट लगेगा। नीनी रुक जाता है। कोको ने ऐसा क्यों कहा होगा? कोको ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि उसने अभी अभी तो वहाँ अपनी रोटियाँ छुपाई थी। तो नीनी कहता है, मैंने तो इसे छू ही लिया था। भाई, मैं वह खबर ज़रूर सुनना चाहता हूँ। तिनसू के घर जाता हूँ, तुम आओगे? तो कोको कहता है, नहीं, अच्छा फिर मिलेंगे। नीनी तेज़ी से बाहर निकल जाता है। कोको गहरी सांस लेकर, हम्म, बाल बाल बचे, अब चलकर नाश्ता किया जाए, मेरे पेट में तो चूहे दौड़ने लगे हैं। कोको तश्तरी उठाकर मेज के पास आता है, एक रोटी उठाकर खाने लगता है, तभी दरवाजे पर दस्तक सुनाई देती है। कोको तश्तरी नीचे रखकर, जाने अब कौन आ टपका। मिमी, कोको दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ मिमी। कोको, बाप रे, यह तो मिमी है। उसे चावल की रोटियाँ मेरी ही तरह बहुत अच्छी लगती हैं और वह हमेशा भूखी होती है। मुझे रोटियाँ छिपा देनी चाहिए, लेकिन कहाँ? वह तो कुछ खाने की चीज़ ढूंढने के लिए सारे कमरे की तलाशी लेगी। मिमी फिर दरवाज़ा खटखटाकर, कोको दरवाज़ा खोलो ना, इतनी देर क्यों कर रहे हो? कोको कहता है, कहाँ छिपाऊं, कहाँ छिपाऊं, कमरे में चारों तरफ देख देखकर ठीक इस फूलदान के अंदर छिपा दूं। कोको फूलदान में तश्तरी रखकर दरवाज़ा खोलता है। मिमी कागज़ में लिपटा बंडल उठाए कमरे में आती है। मिमी कहती है, दरवाज़ा खोलने में इतनी देर क्यों कर दी? तो कोको कहता है, मैंने अभी अभी नाश्ता किया था और मुंह धोने लगा था, आओ बैठो। कोको और मिमी मेज के इर्द गिर्द बैठते हैं। तो मिमी कहती हैं, मुझे अभी अभी तुम्हारे माता पिता मिले। तुम्हारी माताजी ने कहा कि तुम्हारे लिए चावल की रोटियाँ रखी हैं, तो मैंने सोचा। कोको कहता है, चावल की रोटियाँ? हाँ थी तो, लेकिन मैंने सब खा ली। मिमी कहती है, एक भी नहीं बची? तो कोको कहता है, सॉरी मिमी, मैंने सब खा ली। हाथ से पेट को मलते हुए, पेट एकदम भर गया है, लगता है आज तो दोपहर का खाना भी नहीं खाया जाएगा। तो मिमी कहती है, बहुत बुरी बात, मेरी माँ ने केले के पापड़ बनाए थे, मैंने सोचा तुम्हारे साथ बांट कर खाऊंगी। मैं चार पापड़ लाई हूँ, दो तुम्हारे लिए, दो अपने लिए। सोचा था तुम्हारी चावल की रोटियाँ और मोटे पापड़ दोनों का बढ़िया नाश्ता रहेगा। तो मिमी कागज़ का बंडल खोलती है और पापड़ निकालती है। वह उन्हें एक तश्तरी में डालकर मेज पर रखती है। मिमी कहती है, गर्मा गर्म है और स्वादिष्ट भी। तुम्हारी भी क्या बदकिस्मती है कि तुम्हारा पेट बिल्कुल भरा हुआ है और तुम कुछ भी नहीं खा सकते। कोको पापड़ देखकर होठों पर जीभ फेर कर, स्वगत, मैंने बड़ी गलती की जो उसे बताया कि मेरा पेट भरा हुआ है, लेकिन मैं समझता हूँ कि वह चारों पापड़ तो खा नहीं सकती, शायद दो मेरे लिए छोड़ जाए। मिमी एक पापड़ उठाकर, क्या इन्हें निगलने के लिए चाय है? कोको, हाँ हाँ अलमारी पर है, मैं ले आता हूँ। कोको चाय की केतली और दो कप उठा लाता है। मिमी एक कप में चाय डालती है। मिमी कहती है, तुम तो चाय पियोगे नहीं, पेट भरा होगा। तो कोको कहता है, स्वगत, मेरा पेट भूख से गुड़गुड़ कर रहा है, भगवान करे मिमी को यह गुड़गुड़ न सुनाई दे। मिमी पापड़ खाते हुए कहती है, यह कैसी आवाज़ है? कोको, आवाज़? कैसी आवाज़? मिमी, हल्की हल्की गड़गड़ाने की आवाज़। यह फिर से हुई, सुना तुमने? कोको कहता है, यह हमारे घर में चूहा घुस आया है, वही यह आवाज़ करता है। दरवाजे पर फिर दस्तक होती है। कोको कहता है, कौन? तिनसु। तिनसु कहता है, मैं हूँ तिनसु। कोको उठने लगता है तो मिमी कहती है, तुम बैठे रहो, आराम करो, तुम्हारा पेट बहुत भरा हुआ है, मैं खोलती हूँ। मिमी दरवाज़ा खोलती है। तिनसु गेंदे के फूलों का गुच्छा लिए आता है। तिनसु कहता है, आहा, मिमी भी यहाँ है। मिमी कहती है, आओ तिनसु। तिनसु मेज के पास जाकर कहता है, हेलो कोको, क्या बात है, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है क्या? तो कोको कहता है, हेलो तिनसु। मिमी और तिनसु मेज के पास बैठते हैं। मिमी कहती है तिनसु से, वह ठीक है, बस नाश्ते में चावल की रोटियाँ ज़्यादा खा ली हैं। तिनसु केले के पापड़ों की तरफ देखकर, आह, केले के पापड़। मिमी कहती है, मैं कोको के लिए भी ले आई थी, लेकिन चूंकि उसका पेट एकदम भरा हुआ है, तुम इन्हें ख़त्म करने में मेरी मदद करो। तो तिनसु कहते हैं, नेकी और पूछ पूछ, तुम्हारी माँ गांव में सबसे बढ़िया पापड़ बनाती है। तिनसु एक पापड़ उठाकर खाने लगता है। मिमी उसके लिए कप में चाय डालती है। मिमी कप देकर कहती है, यह लो, चाय के साथ खाओ। तिनसु क्या करता है, चाय की चुस्की लेकर होठों पर जीभ फिराकर, बहुत बढ़िया चाय है, मेरी खुशकिस्मती जो इस वक्त यहाँ आ गया। कोको, स्वगत, तुम्हारी खुशकिस्मती और मेरी बदकिस्मती। मिमी और तिनसु एक एक पापड़ खा लेते हैं और मिमी जो है वो दूसरा उठाती है। तो मिमी कहती है, यह लो तिनसु, एक और खाओ। तिनसु कहता है, नहीं, मेरे लिए तो एक ही काफ़ी है। मिमी कहती है, आधा तो ले लो, तुम्हारा आधा मैं खा लूँगी, एक कोको के लिए रहा, शाम को खा लेगा।
तो तिनसु कहता है, तुम ज़ोर डालती हो तो ले लेता हूँ। कोको कहता है, स्वागत, चलो एक तो मेरे लिए छोड़ रहे हैं, मैं भूख से मरा जा रहा हूँ। तिनसु फिर से कहता है, यह आवाज़ कैसी है? तो मिमी कहती है, यहाँ एक बड़ा चूहा घुसाया है। कोको कहता है, वही यह आवाज़ करता है। और ये सारी आवाज़ पता है कहाँ से आ रही थी? ये आ रही थी कोको के पेट से, क्योंकि वो भूखा था। तिनसु कहता है, ऐसा लगा कि किसी के पेट भूख से गुड़गुड़ा रहा है। तिनसु और मिमी पापड़ ख़त्म करते हैं। मिमी कहती है, अच्छा ये फूल कैसे हैं? तिनसु कहता है, ओह मैं तो भूल ही गया था, मेरी माँ ने कहा था कि कोको की माँ ने कल दुकान से एक फूलदान खरीदा था, उन्होंने ये फूल उस फूलदान में रखने के लिए भेजे हैं। इधर उधर वो देखता है और उसे अलमारी के ऊपर फूलदान दिखाई देता है। वह रहा फूलदान अलमारी पर। तो मिमी कहती है, मुझे दो, मैं इन्हें फूलदान में रखाती हूँ। तिनसु उसके हाथ में फूल देता है और वह उठने लगती है। तो कोको कहता है, नहीं नहीं मिमी। मिमी मिमी कहती है, तुमने तो मुझे डरा ही दिया, क्या बात है? तो कोको कहता है, ये फूल, ये फूल मेरी माँ को इस फूल से एलर्जी है, जब भी वह यह फूल देखती हैं उनके जिस्म में फुंसियाँ निकल आती हैं। तो तिनसु कहता है, ओह मुझे इस बात का पता नहीं था, खैर मैं इन फूलों को वापस ले जाऊंगा। कोको चैन की सांस लेकर, स्वागत, मुझे अपनी रोटियों को बचाने के लिए कितने झूठ बोलने पड़ेंगे, क्योंकि अब जो रोटियां थी ना, अब की बार उसने फूलदान में रखी थी। फिर से दरवाजे में दस्तक होती है। तो कोको कहता है, कौन? तो उबातुन कहता है, मैं हूँ दुकान का मैनेजर उबातुन। तो मिमी कोको से कहती है, तुम मत उठो कोको, मैं खोलती हूँ दरवाज़ा। जोर से कहती है, अभी आई उबातुन चाचा। उबातुन नीला फूलदान लिए आता है। उबातुन कहता है, हेलो बच्चों, मेज की तरफ देखकर लगता है कि छोटी मोटी पार्टी चल रही है। तो मिमी कहती है, आओ चाचा आओ। उबातुन मेज के पास बैठ जाता है। मिमी कहती है, चाय लेंगे आप? तो उबातुन कहते हैं, कोई ऐतराज़ नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया। मिमी अलमारी की तरफ जाकर कप ले आती है और चाय डालकर उबातुन को देती है। उबातुन कप से चुस्की लेकर, क्या मज़ेदार चाय है, खुशबूदार ताजगी वा-, लाने वाली। तो तिनसु कहता है, चाचा आपने नाश्ता कर लिया? उबातुन कहते हैं, अभी नहीं किया, मैं सोच रहा था किसी चाय की दुकान पर रुक कर कर लूँगा। तो मिमी कहती है, चाय की दुकान पर जाने की क्या ज़रूरत, आप यह पापड़ ले सकते हैं। उबातुन कहते हैं, लेकिन मैं तुमसे किसी का हिस्सा नहीं मानना चाहता। तिनसु कहता है, कोई बात नहीं चाचा, हम सबके पेट तो भर गए हैं। उंगली से गले को छूता है। उबातुन कहते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। अरे अरे यह आवाज़ कैसी है?
तो तिनसु कहते हैं, ये चूहे की आवाज़ है, अक्सर यह आवाज़ करता है। उबातुन कहते हैं, मुझे लगा किसी का पेट भूख से कुलबुला रहा है। उबातुन पापड़ उठाकर खाने लगता है और कोको को ना तो अभी तक रोटी मिली और ना ही पापड़। उबातुन, कोको तुम आज बहुत चुप हो, तबीयत तो ठीक है? कोको कहता है, कुछ नहीं चाचा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो मिमी कहती हैं, उसका पेट बहुत भरा हुआ है, नाश्ता बहुत डट कर किया है। उबातुन पापड़ ख़त्म करके हाथ से मुंह पोंछता है। उबातुन कहता है, कोको तुम्हारी माँ हमारी दुकान से एक फूलदान लाई थी। इधर उधर देखकर, हाँ वह रहा। कोको कहता है, क्यों, फूलदान का क्या करना है? उबातुन कहते हैं, तुम्हारी माँ ने नीला फूलदान मांगा था, उस वक्त मेरे पास वह रंग नहीं था, इसलिए वह गुलाबी ही ले आई। उनके जाने के बाद मुझे एक नीला फूलदान मिल गया, मैं उसे बदलने आया हूँ। उबातुन अलमारी के पास जाकर गुलाबी फूलदान उठा लेता है और उसकी जगह नीला फूलदान रख देता है। उबातुन कहते हैं कोको से, मुझे यकीन है तुम्हारी माँ नीला फूलदान देखेंगी तो वो बहुत खुश होंगी। अब मैं चलूँगा, शुक्रिया और गुड बाय। मिमी तुंजू कहते हैं, गुड बाय चाचा। कोको भी कहता है, गुड बाय चाचा, स्वागत और गुड बाय मेरी चावल की रोटियों। ये जो अध्याय है ये लिखा है पी ओंग खिन ने और इसका हिंदी में अनुवाद किया है मस्तराम कपूर ने। को ये वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching. बहुत जल्द मिलेंगे इसके क्वेश्चन आंसर्स के साथ।